Hello students, welcome to MKH. मैं रूबी सिंगाटिया और आज हम करने वाले हैं आपकी जो बुक है Golden Rays, उसका जो चैप्टर है nine chapter A Man's True Son. तो ये वाला जो चैप्टर है हम करने वाले हैं कि आदमी का जो सच्चा पुत्र था उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। तो देखिएगा, चैप्टर की शुरुआत करते हैं क्योंकि इसके अंदर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सी कहानी है। तो चलिएगा। There was a great feast being held in the house of a certain gentleman. Certain gentleman यानी कि किसी जेंटलमैन के घर पे एक फीस्ट यानी कि भोज, एक भोज का आयोजन किया गया था। It was his birthday, क्योंकि यह उसका जन्मदिन था। And many of his relations had come from far and near to greet him. Greet का मतलब बधाई देना। तो बहुत सारे जो उसके रिश्तेदार थे वो दूर से और पास से बहुत सारे रिश्तेदार जो उसे बधाई देने पहुंचे थे। एंड ब्रिंग हिम गिफ्ट्स, और उसके लिए बहुत सारे गिफ्ट्स भी लाए थे। ही एंटरटेन्ड his guests, उसने जो है अपने जितने भी मेहमान थे उनका, उनकी जो है एंटरटेन किया उनको, यानी उनके आवभगत की। It was his duty to look after them well, ये उसका कर्तव्य भी था कि उनका ख्याल रखे, उनकी आवभगत करे। In the evening he gave a great feast, और इवनिंग में जो उसने एक बहुत ही शानदार भोज का आयोजन किया। And the gifts which the guest brought were placed in the centre of the hall so that all might see them. Hall के सेंटर में सारे के सारे गिफ्ट रख दिए गए ताकि सभी जो है उन गिफ्ट्स को देख सके। When the feast was over, the guests, uh, the guests had gone away. सारे के सारे मेहमान जा चुके थे जब फीस्ट जो है ओवर हो गया था। The man went towards the place where the gifts were and began to put them away carefully. अब वो आदमी गिफ्ट्स के पास गया और उन्हें आराम से सब जगह रखने लगा। As he did so, he suddenly caught sight. Caught sight का मतलब होता है नज़र पड़ना। अचानक से उसकी नज़र जो है पड़ी of the shadow of a man's head on the floor of the hall. जो हॉल था उसके फर्श पर एक आदमी के सर की परछाई उसे दिखाई दी। He knew that there must be someone hiding in the roof. उसे पता चल गया कि कोई है जो छत के ऊपर छुपा हुआ है। यहाँ पर इन the roof है। इन the roof का मतलब क्या हो गया? छत के ऊपर ही, ठीक है। And realised that there was a thief up here, और उसे पता चल गया कि वहां पर एक चोर है। He called his servant and said, उसने अपने नौकर को बुलाया और कहा, all the guests have not yet been fed, अभी तक सभी मेहमानों को खाना नहीं खिलाया गया है। ब्रिंग बैक the dishes, सारा का सारा भोजन वापस लेकर के आओ। The servant did as he was told. He brought back several dishes, उसने बहुत सारे पकवान वहां पर लाके रख दिए। And waited for his master to tell him to serve them, और इंतजार करने लगा कि उसका जो मालिक है वो उसे परोसने को बोलेगा। But the man told him to leave them and go as he wish to be alone. लेकिन उसके मालिक ने कहा नौकर को कि तुम उन्हें यहाँ पर रख दो और यहाँ से चले जाओ। शायद वो जो, अ, मालिक है वो अकेला रहना चाहता था।
Then he looked up at the man who was hiding in the roof and said, It is good of you to come to my house on my birthday. अब जो है उसने उस चोर की तरफ देखा और उसको कहा कि ये बहुत ही अच्छा है कि आप मेरे घर पर मेरे बर्थडे के दिन आए हो। I thought that all the guests had left. मुझे लगता है कि सभी मेहमान जा चुके हैं, but you have not been yet served. लेकिन अभी तक तुम्हें भोजन परोसा नहीं गया है। Please come and share this humble meal, यानी कि ये जो तुच्छ भोजन मैंने आपके लिए बनाया है इसको ग्रहण कीजिए। With me. The thief was very much afraid as he climb, as he climbed down for his hiding place. जैसे वो अपने छुपे हुए स्थान से नीचे कूदता है तो वो काफ़ी डरा हुआ था। But he was surprised to find himself treated as all the other guests. लेकिन उसकी जो आवभगत बाकी के मेहमानों की तरह की गई तो वो बहुत ही आश्चर्यचकित था। His host served him with great courtesy. उसके जो उसका जो मेजबान था यानी जो पार्टी दे रहा था उसने जो है उसको बहुत ही ग्रेट कॉर्टेसी यानी बहुत ही शिष्टाचार के साथ खाना परोसा। And when he rose to leave, और जब वो खाने, खाना खा के वापस जाने के लिए उठा, the old man give him a gift, उसे जो है गिफ्ट दिया, and a bag of coins, और एक सिक्कों से भरा हुआ थैला दिया। And himself took him to the gate of the courtyard, और आँगन का जो द्वार था बड़ा द्वार उस तक उसको छोड़ने आया। सेवरल ईयर्स लेटर, बहुत साल बाद जो है यानी कुछ साल बाद, the old gentleman's birthday feast was again being held. उस आदमी का जो बर्थडे था वो वापस से आया और वैसा ही जो फीस्ट है उसका आयोजन दोबारा से हुआ। Many guests came and brought him gifts and as he was greatly loved some of the gifts were beautiful. अब क्योंकि वो बहुत ही प्यारा था, सब उसको बहुत ही चाहते थे उस आदमी को, इसलिए उसके लिए बहुत सारे अच्छे अच्छे गिफ्ट वहाँ पर आए थे। Towards the end of the evening a stranger come came bringing a small box for the old man. अब जैसे ही शाम हुई, जैसे ही वो फिस्ट जो है उसकी समाप्ति होने जा रही थी, तो उस समय क्या हुआ कि एक अजनबी इंसान आया एक छोटे से डब्बे के साथ। He refused to tell his name but asked if he could see the old man himself. उसने जो अपना नाम बताने से इनकार कर दिया, लेकिन उसे पूछा, लेकिन जो दर, जो भी गेट पर खड़े थे वॉचमैन वगैरह, उनसे पूछा कि क्या वह उस बूढ़े आदमी से मिल सकता है या नहीं। When the old man open the box, अब वो बॉक्स अंदर ले आए नौकर, तो जब उसने ओल्ड मैन ने बॉक्स खोल के देखा, he found inside a precious pearl. Pearl का मतलब मोती, एक बहुत ही अमूल्य मोती उसने वहां पर देखा, worth a great deal of money, जो कि काफी महंगा दिखाई देता था। He told his servant to bring the stranger immediately. उसने कहा कि उस अजनबी इंसान को जल्दी से जल्दी यानी इसी वक्त अंदर बुलाओ। The stranger entered, वो स्ट्रेंजर जो अजनबी इंसान अंदर आता है। As he approached to the gentleman, जैसे ही वह जेंटलमैन के पास पहुंचा, ही बाउड लो, उसने उसका जो है सम्मान किया। He knew that his host was unable to recognise him, उसे पता चल गया था कि उसका जो मेजबान है वो उसे पहचान नहीं सकता है। Because his sight was dim, क्योंकि उसकी नज़रें अब काफ़ी कमज़ोर हो गई है। So he went nearer and sat quietly, so वो जो है उसके पास गया और धीमे से बोला, I am the one whom you helped greatly many years ago, मैं वही हूँ जिसकी आपने बहुत सालों पहले सहायता की थी। It was very kind of you to feed me, आप बहुत ही दयालु हैं कि आपने मुझे खाना खिलाया था। When I came to your house in, uh, uninvited, invited, यानी कि मैं जो है बिना आमंत्रण दिए आपके घर पहुंचा, लेकिन फिर भी आपने मुझे खाना खिलाया, तो ये जो है आपकी दयालुता थी। The old man replied, it is a great joy to hear, मुझे ये सुन के अच्छा लगा, that I was able to do some good to you, कि मैं आपके लिए कुछ अच्छा कर सका। It is my duty to look after you, I want to have dinner with, uh, sorry, I want you to have dinner with me, but in order to invite you I must first know your name. यानी कि मैं आपको डिनर के लिए इनवाइट करता हूँ कि आप मेरे लिए, मेरे साथ जो है डिनर कर लीजिएगा, लेकिन आपको इनवाइट करने के लिए पहले मुझे आपका नाम पता होना ज़रूरी है। The man who had brought the priceless gift replied, जो आदमी है उसने रिप्लाई किया, sir once before on another occasion like this, ऐसा ही एक ओकेजन था, ऐसा ही एक समारोह था, you invited a guest without knowing his name, आपने एक गेस्ट को बुलाया था डिनर पर बिना उसका नाम जाने। That guest was hiding in your roof, वो जो गेस्ट है वो आपकी छत में छुपा हुआ था। एंड विशिंग यू इल, और विशिंग यू इल का मतलब है कि आपका बुरा करना चाहता था, आपको बधाई देने नहीं आया था, बल्कि वो आपका बुरा करना चाहता था, यानी कि चोरी वगैरह करना चाहता था। येट फिर भी you treated him with honour and courtesy, फिर भी आपने उसका सम्मान किया और शिष्टाचार से जो है उसे खाना खिलाया या उसके साथ व्यवहार किया। Could you not invite him today as a, uh, as you did then, क्या आप आज उसे उसी तरह से बिना नाम जाने नहीं बुलाएंगे? The old gentleman remembered how he had found the thief hiding in, uh, in his roof, and the stranger explained how the kindness shown to him on that occasion has changed his life. अब बूढ़े आदमी को याद आ गया कि उस दिन क्या हुआ था, और इसी के साथ साथ उस चोर ने ये कहानी सुनाई कि कैसे उस दिन आपने मेरी सहायता की तो मेरी पूरी की पूरी ज़िंदगी बदल दी। Since that day he had given up his evil ways, उस दिन के बाद उसने उसके एविल यानी कि जो बुरे रास्ते थे वो त्याग दिए। And try to earn his living by honest work, और ईमानदारी के कार्यों से अपनी जीविका कमाने लगा। As years went by he became very rich, और जैसे जैसे साल गुजरे वो बहुत ही अमीर हो गया। But that did not make him arrogant, लेकिन फिर भी जो है उसमें घमंड नहीं आया। It was his duty He felt to show the other the same kindness that had been shown to him by the gentleman. अब देखिएगा फिर भी अब क्या हुआ कि उसके अच्छे कार्यों की वजह से वो चोर सुधरा, फिर भी जेंटलमैन जो है उस एरोगेंट नहीं हुआ। जेंटलमैन ने कहा कि ये तो मेरा, मेरी ड्यूटी है, ये तो मेरी ड्यूटी है कि जो भी मेरे पास आए मैं उसकी सहायता करूँ, दयालुता से उसके साथ व्यवहार करूँ। The old gentleman was deeply touched by the story, और जो ओल्ड जेंटलमैन है उसे बहुत ही अच्छा महसूस हुआ। And when all the other guests had left he turn to the stranger and said him, you see I have many sons and grandsons. देखो मेरे पास बहुत ही पुत्र है और बहुत ही यानी मेरे बेटों के बेटे हैं, ग्रैंडसन्स हैं, but no one of them seems so dear to me this night as you. लेकिन आज मुझे तुम्हारे जैसा प्रिय कोई भी नहीं लग रहा है। Though a little kindness which I did to you so many years. अब देखिएगा जो कार्य मैंने तुम्हारे लिए यानी थोड़ी सी दयालुता मैंने तुम्हारे प्रति जो दिखाई थी, other acts of kindness have been born and now there is no limit to the number of sons and grandsons and the great grandsons of that one small deed of mine. और अब देखिएगा जो मैंने ग्रेट यानी कि वो कहता है कि जो भला मैंने आपका किया उसी तरह से आप जो है आगे भला करोगे। तो अब देखिएगा कोई सीमा नहीं रहेगी, मैं तुम्हें अपना पुत्र बनाता हूँ, तुम आगे और पुत्र बनाओगे, यानी कि तुम आगे और दयालुता करोगे, तो हम जो है जब आगे आगे दयालुता करते जाएँगे तो ऐसे करके हम बड़ी चैन बना देंगे। और फिर जो है मैं जो है मेरे सन्स, ग्रेट सन्स और sorry grandsons, great grandsons जो है इस तरह से बनते जाएँगे एक स्मॉल डीड की वजह से। I am grateful to you because you have been the means of passing on that kindness. तुमने जो है उस दयालुता का मतलब जाना। You are indeed a true son to me, तुम वास्तविकता में मेरे एक सच्चे पुत्र हो। And it was very good to you to come to me and tell me your story. और ये बहुत ही अच्छा है कि तुमने आकर के मुझे अपनी कहानी बताई। तो देखिएगा ये आपका चैप्टर था, कहानी बहुत ही मज़ेदार थी। अब चलते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स पर। तो चलिएगा हमारा जो फर्स्ट है टिक द करेक्ट अल्टरनेटिव. यहाँ पर हमें जो है चार ऑप्शंस दिए गए हैं, उनमें से फर्स्ट एक जो है हमें करेक्ट टिक करना है। तो देखिएगा फर्स्ट क्वेश्चन है the gentleman gave a great feast in. Gentleman ने आ, किस समय जो है एक भोज का आयोजन किया, मॉर्निंग में, नून में, इवनिंग में या नाइट में? तो आप कह देंगे इवनिंग में, तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है the thief was hiding in. जो चोर है वो कहाँ छुपा हुआ था, हॉल में, रूफ में, द रूम, द टॉयलेट. तो आप कह देंगे रूफ में छुपा हुआ था, इन द रूफ, तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन है the gentleman found inside the box. Inside the box यानी उस बॉक्स के अंदर उसे क्या मिला था, a diamond, a gold ring, a pearl, a necklace. तो उसे अ पर्ल यानी कि एक मोती मिला था। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है the thief was treated with rudeness, kindness, cruelly abuses, यानी कि उसको गालियां निकाली गई, उससे निर्दयतापूर्वक व्यवहार किया गया, या काइंडनेस यानी दयालुतापूर्वक व्यवहार किया। तो इसका भी बी ऑप्शन सही हो जाएगा, उसे दयालुतापूर्वक जो है व्यवहार किया गया था। Now the B is बी पार्ट जो है वो क्या कहता है, say whether the following statements are true और false, write T for true and F for false. True false छांटने हैं, देखिएगा। फर्स्ट है the gentleman was quite young. Gentleman young था कि ओल्ड था, तो आप कह देंगे ओल्ड था, मतलब ये फॉल्स हो गया। सेकंड है the feast was arranged on the gentleman's birthday, ये बिल्कुल सही है, ट्रू हो जाएगा। The thief was abused and insulted, चोर की जो है बेइज्जती की गई और गालियां निकाली गई, तो ये फॉल्स हो जाएगा। फोर्थ है the thief was greeted as a guest, thief की एक मेहमान की तरह खातिरदारी की गई, तो आप कह देंगे बिल्कुल सही है, true. A gold ring was found inside the box, तो ये फॉल्स हो जाएगा, उसके अंदर गोल्ड रिंग नहीं बल्कि हमें एक पर्ल यानी कि मोती मिला था। The gentleman immediately recognise the stranger, gentleman ने आसानी से उस स्ट्रेंजर को पहचान लिया था क्या, तो नहीं, ये फॉल्स हो जाएगा। The servant did not obey the gentleman, नौकर ने अपने मालिक की बात नहीं मानी, तो ये भी गलत हो जाएगा। The gentleman's eyesight was weak, ये बिल्कुल सही है कि जेंटलमैन की आईज जो वो डिम थी, आई साइट वीक थी। अब चलते हैं थर्टी टू फोर्टी वर्ड्स वाले क्वेश्चन आंसर्स की तरफ। फर्स्ट क्वेश्चन है what was the occasion of feast in the house of the gentleman, जो भोज का आयोजन किया गया था वो किस वजह से किया गया था, तो आप कह देंगे the occasion of the feast was the birthday of the gentleman, उस जेंटलमैन का बर्थडे था। On this occasion many of his relatives had come from far and near to greet him and bring him gifts, वो उसको बधाइयाँ देने आए थे और उसको गिफ्ट्स देने आए थे, बहुत सारे उसके रिश्तेदार नज़दीक और दूर से। Now the second question is who were the guest in the feast, feast के अंदर कौन गेस्ट था, तो आप कह देंगे the relative of the gentleman were the guest in the feast. They had come from the distant lands, वो जो है अलग अलग दूरियों से अलग अलग जगहों से आए थे। Now the third question is why were the gifts placed in the centre of the hall, उसको सारे के सारे गिफ्ट्स को हॉल के सेंटर में किस लिए रखा गया था, ताकि सारे के सारे लोग उसे देख सके। Now the answer is many of the guests had brought gifts for the gentleman. The gifts were placed in the center of halls so that all the guests might see them, ताकि सारे के सारे गेस्ट उसे देख सके। Now the fourth question is what a strange thing did the gentleman notice after the feast was over? Gentleman ने भोज के समाप्ति के बाद क्या देखा, तो आप कह देंगे all of a sudden the gentleman noticed the shadow of a man's head on the floor of the hall. He was sure that someone was hiding in the roof. Now the fifth question is why did the gentleman order his servant to bring back the dishes? Uh, उस जेंटलमैन ने अपने नौकर को सारे के सारे पकवान वापस लाने को क्यों कहा, तो आप कह देंगे the thief had come on the gentleman's birthday who had not eaten anything. He ordered this servant to bring back the dishes to serve him. वो उन्हें जो है उस चोर को जो है सर्व करना चाहता था। What was in the box brought by the stranger on the gentleman's birthday, gentleman के बर्थडे पर जो बॉक्स आया था उसमें क्या था, तो आप कह देंगे the box had a precious pearl which was brought by the stranger on the gentleman's birthday. It was very costly.
Why was the gentleman unable to recognize the stranger? The gentleman was the thief who had once entered the gentleman's house on the occasion of his birthday. Stranger जो है वो चोर था जो कि जेंटलमैन के घर पर उसके बर्थडे के दिन आया था। Now the last question of the chapter is what did the gentleman give to the thief? Gentleman ने उस थीफ को क्या दिया? तो आप कह देंगे the gentleman gave a gift and a bag of coins to the thief. He himself took him the to the gate of the courtyard. उसे जो है दरवाजे तक वो छोड़कर आया था। तो ये था आपका छोटा सा प्यारा सा चैप्टर आज की क्लास में। बस इतना ही, बाकी करेंगे अगली क्लास में। तब तक के लिए all the best for your self studies.